तो हेलो गाइस, तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे Clemmensen reduction reaction के बारे में। तो रिडक्शन क्या होता है guys? Addition of hydrogen and removal of oxygen, तो उसको हम बोल सकते हैं रिडक्शन। तो इस रिडक्शन रिएक्शन में हम करते क्या है, Aldehyde कीटोन ग्रुप से हम बनाते हैं अल्केन, या हम बनाएंगे Aldehyde ग्रुप से अल्केन, या हम बनाएंगे कीटोन ग्रुप से अल्केन। सिंपल सी बात है। तो हम रिएक्शन को देखते हैं, इसमें हम क्या करते हैं, जैसे देखो हमने Aldehyde में क्या करते हैं, हमने Aldehyde ग्रुप ले लिया, रिएक्ट करवा दिया जिंक अमलगम के साथ in the presence of H C L and to form a alkene plus water moiety, ठीक है। और सेकंड हमारे पास है कीटोन, तो कीटोन ग्रुप हमने ले लिया, रिएक्ट करवा दिया जिंक अमलगम के साथ in the presence of H C L and to form a alkane plus water moiety. तो गाइज हमारे पास दो रिएक्शंस हैं, एक है Aldehyde, सेकंड है कीटोन। तो गाइज जो इसकी मैकेनिज्म है मैं आपको कीटोन के द्वारा समझाऊंगा। तो फर्स्ट स्टेप में हम क्या करते हैं, जैसे ये देखो हम एच सी एल को यूज़ करते हैं। जब एच सी एल को ब्रेक करते हैं एच पॉजिटिव और सी एल नेगेटिव में ब्रेक होता है। तो यहाँ पे हमने कीटोन को यूज़ किया है और जो डबल बॉन्ड है यहाँ के हमने ब्रेक कर दिया। जैसे ये देखो हमारे पास क्या है, ये कीटोन है, ये हमारे पास क्या है, सिंपल सा ये कीटोन है। जब हमने क्या कर दिया, इसको ब्रेक किया, ठीक है, ये वाली जो बॉन्ड है इसको हमने ब्रेक किया, तो एक बॉन्ड में हमारे पास क्या होता है, एक पॉजिटिव होता है और एक नेगेटिव होता है। और नेगेटिव किसके पास जाता है, इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के पास। तो हमारे पास जो इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम कौन सा है, ऑक्सीजन है। और जो अपना क्या है, बाकी अपना एक नेगेटिव इधर आ जाएगा और एक पॉजिटिव यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। और जो हमने एच सी एल को ब्रेक किया था, जो अपना एच पॉजिटिव है ये अपना जाएगा नेगेटिव के पास। तो यहाँ पे जो अपना कंपाउंड फॉर्म हो जाएगा, कार्बोकैटायन फॉर्म हो जाएगा, क्योंकि जो अपना पॉजिटिव वाला ही नेगेटिव के पास जाता है ना, सिंपल सी बात है। तो यहाँ पे जो अपना कंपाउंड फॉर्म हो जाएगा, कार्बोकैटायन फॉर्म हो जाएगा। और सेकंड स्टेप में हम क्या करते हैं, जिंक जो मेटल होता है इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है। जैसे ही देखो जो अपना जिंक होता है ना, हमको पता है ये अपना जेड एन टू पॉजिटिव में शो करता है, ठीक है। देन क्या होगा, यहाँ से जो दो इलेक्ट्रॉन होंगे ना ये रिलीज़ कर देता है, ठीक है। क्या करेगा, यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन है उसे रिलीज़ कर देगा। जैसे ही देखो पहले हमने कंपाउंड यूज़ किया है, कार्बोकैटायन यूज़ कर लिया, देन दो इलेक्ट्रॉन यहाँ से यूज़ करेगा, ठीक है। ये कौन से इलेक्ट्रॉन यहाँ से रिलीज़ हुए हैं, अपने जिंक वाले। देन क्या करेंगे, ये अपने कार्बोकैटायन से अपने कार्बोअनायन में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो कैसे कन्वर्ट हो रहे हैं, सिंपल सी बात है। जैसे ये देखो अगर कोई भी सिंगल बॉन्ड होती है उसे बनने के लिए क्या चाहिए होता है, एक होता है नेगेटिव चार्ज, एक होता है पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। हम बोल सकते हैं नेगेटिव इलेक्ट्रॉन चाहिए होता है, एक होता है पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन, ठीक है। मिलके अपना बनाते हैं एक सिंगल बॉन्ड बनाते हैं। तो यहाँ हमारे पास कितने हैं, दो इलेक्ट्रॉन है ना, इलेक्ट्रॉन मतलब नेगेटिव चार्ज है। तो सिंपल सी बात है, देखो नेगेटिव और पॉजिटिव क्या हो गए, न्यूट्रल हो गए, सिंपल सी बात है, न्यूट्रल हो गए। और यहाँ पे क्या है, एक नेगेटिव आ गया, तो यहाँ पे अपना क्या आ गया, नेगेटिव आ गया चार्ज, ठीक है। हम बोल सकते हैं एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है, ये क्या हो गए, अपने न्यूट्रल हो गए, ठीक है, न्यूट्रल हो गए और यहाँ पे एक नेगेटिव चार्ज भी है तो यहाँ पे अपना आ गया। तो हम बोल सकते हैं ये अपना कन्वर्ट हो गया कार्बोकैटायन से कार्बोअनायन में, ठीक है। देन थर्ड स्टेप में हम क्या करते हैं, अगेन हम यूज़ करते हैं एच सी एल को। एच सी एल जो ब्रेक होता है एच पॉजिटिव और सी एल नेगेटिव में। देन जो अपना कार्बोअनायन था हमने यहाँ पे यूज़ कर लिया है। देन जो अपना एच पॉजिटिव है ये अपना जाएगा नेगेटिव के पास और जाके अपना सी के पास जुड़ जाएगा। देन अपना जो कंपाउंड होगा फॉर्म हो जाएगा। देन हम फर्स्ट स्टेप में क्या करते हैं, प्रोटोनेशन करते हैं। तो ये प्रोटोनेशन होता क्या है, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन। हम सिंपली बोल सकते हैं एडिशन करते हैं हाइड्रोजन की, ठीक है, सिंपल सी बात है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो अपना कंपाउंड था ये वाला सेम हमने यहाँ पे ले लिया है, प्लस हमने ये कर दिया हाइड्रोजन की एडिशन करा दी, ठीक है। हाइड्रोजन की एडिशन कराएगा देन क्या होगा, यहाँ से देखो जो अपना एच, एच और अपना ओ, हम बोल सकते हैं एच टू ओ, जो अपना वाटर मोइटी है यहाँ से बाहर निकल जाएगा। देन जो अपना ये पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन है, ये हम बोल सकते हैं पॉजिटिव आयन है, ये अपना कार्बन के ऊपर आ जाएगा। देन हमारा जो अगेन कंपाउंड फॉर्म हो जाएगा कार्बोकैटायन, प्लस अपना वाटर मोइटी बाहर निकल जाएगा। देन हमारा कंपाउंड अगेन फॉर्म हो गया ना कार्बोकैटायन। देन हम इसे अगेन कन्वर्ट करेंगे कार्बोअनायन में। तो कैसे कन्वर्ट किया था हमने देखा था पहले ही, हमने यूज़ किया था जिंक मेटल को, तो हम अगेन यूज़ करेंगे जिंक मेटल को। जैसे ये देखो फिफ्थ स्टेप में हम क्या करते हैं, हमने कार्बोकैटायन लिया, जो कार्बोकैटायन हमने ये वाला उठा लिया। देन हमने अगेन यूज़ किया है जिंक मेटल को, जिंक मेटल को यूज़ किया। देन जो अपना दो इलेक्ट्रॉन है यहाँ से रिलीज़ करेगा, और यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, हम बोल सकते हैं नेगेटिव इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, नेगेटिव चार्ज होते हैं। देन इसके ऊपर जाएंगे, यहाँ पे नेगेटिव आयन में आ जाएंगे, ठीक है। हम बोल सकते हैं कार्बोकैटायन से अपना कार्बोअनायन में कन्वर्ट हो जाएगा। देन हम लास्ट स्टेप हमारे पास है सिक्स स्टेप। तो सिक्स स्टेप में हम क्या करते हैं, हम यूज़ करते हैं कार्बोकैटायन को, ठीक है। हम बोल सकते हैं कार्बोअनायन को हमने यूज़ किया। जैसे देखो जो अपना कार्बोअनायन था ना नेगेटिव चार्ज वाला, जहाँ पे लगा नेगेटिव आ जाए वो अपना अनायन है, जहाँ पे पॉजिटिव आ जाए वो अपना कटायन है। सिंपल सी बात है। यहाँ पे क्या है अपने पास नेगेटिव है, तो इसलिए कंपाउंड हमारा क्या है कार्बोअनायन है। तो सिक्स स्टेप में हम करते क्या है, प्रोटोनेशन करते हैं, या हम बोल सकते हैं एडिशन करते हैं हाइड्रोजन की। देन जो अपना हाइड्रोजन होगा ये अपना नेगेटिव के पास जाएगा। देन जो अपना कंपाउंड फॉर्म हो जाएगा अल्केन फॉर्म हो जाएगा, प्लस जो अपना वाटर मोइटी है हमें पहले ही मिल गया था। तो गाइस जो इसकी मैकेनिज्म थी काफ़ी इजी थी, आपको अच्छी तरह समझ आ गया होगा। बट गाइस समझने से कुछ नहीं होता है, आपको इसको लिख लिख के प्रैक्टिस करना पड़ेगा, तो भी आपको जितने भी डाउट होंगे सारे क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। बाकी गाइस जो इसके एग्जाम्पल आपको देने ज़रूरी होते हैं, एटलीस्ट आपको एक एग्जाम्पल लिखनी ज़रूरी है। तो जैसे एग्जाम्पल हम देखते हैं, एसीटोन से हम रिजेक्ट करवाते हैं जिंक अमलगम के साथ in the presence of H C L and to form a propane, ठीक है। और सेकंड एग्जांपल हमारे पास है बेंजल्डिहाइड को रिजेक्ट करवाते हैं जिंक अमलगम के साथ in the presence of H C L and to form a toluene, ठीक है। तो गाइस एटलीस्ट आपको एक एग्जांपल देनी ज़रूरी है, ठीक है। सो गाइस आई होप आपको समझ आ गया होगा। तो फिर भी कोई भी डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, मैं उसका रिप्लाई देने की कोशिश ज़रूर करूँगा। बाकी गाइस जो इसके नोट्स हैं मैं आपको डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल करा दूंगा, आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।